नमस्कार friends, yummy tummy Neelima cooking में मैं नीलिमा विश्वकर्मा आपका स्वागत करती हूँ। मैंने आधा किलो पनीर लिया था, उसे काट लिया। दो प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर और बीन्स को मैंने काट लिया है चौकोर। मैंने एक बर्तन में तीन चम्मच ग्रीन चिल्ली सॉस और दो चम्मच ग्रीन चिल्ली सॉस, सॉरी तीन चम्मच रेड चिल्ली सॉस और दो चम्मच ग्रीन चिल्ली सॉस डालूँगी। ये हमारे सब्जी का मसाला तैयार हो रहा है। मैं एक चम्मच डार्क सोया सॉस इस्तेमाल करूँगी। मैं दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डालूँगी। फिर उसमें थोड़ा सा पानी डाल के मैं उसे बिना लम्स के ही फेंटूँगी। इतना फेंटूँगी कि उसमें लम्स न रहे और अच्छे से सब मसाले मिक्स हो जाए। अब इसे मेरा फेंट के हो गया है, अब इसे हम साइड में रखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक भी लम्स नहीं रखा है। अच्छे से फेंटेंगे तो सब सही हो जाता है। फिर मैंने गैस पे कढ़ाई रखा है, उसमें दो चम्मच सरसों का तेल डाला है। अब उसमें मैं पहले प्याज डालूंगी, जो मैंने प्याज को काट के रखा था। प्याज की परतें अलग करनी है हमें और मैं इसे थोड़ा सा फ्राई करूँगी। मेरे गैस का जो फ्लेम है वो हाई है, इसीलिए इसे कंटिन्यू चलाते रहें ताकि ये सब्ज़ी इतनी जल्दी और इतनी आसानी से बन जाती है कि आप मेरी बताए हुए तरीके से बनाएंगे तो पाँच मिनट के अंदर में ही आपकी सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगी और खाने वाले तारीफ़ करेंगे। मैंने फ्राई करके प्याज निकाल लिया है। अब मैं उसी कढ़ाई में दोबारा दो चम्मच तेल डालूंगी। तेल गरम हो जाएगा अच्छे से, फिर उसमें मैं कटी हुई शिमला मिर्च डाल दूंगी और इसे बराबर चलाते हुए पकाएंगे दो, ताकि ये दोनों तरफ अच्छे से सिक जाए। फिर अब इसमें मैं बीन्स डालूंगी। साइज़ डिपेंड है आप पे, आप कितने साइज़ का उसे छोटा बड़ा काटते हो तो उसे उसी तरह पकाना पड़ता है। फिर मैं बाकी के सारे टमाटर मैं डाल दूंगी। टमाटर डालने के बाद इसमें आपके को टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डालना है कि आप नमक लाइट खाते हो या ज़्यादा खाते हो तो आप स्वाद अनुसार नमक डाल देना। फिर जो प्याज फ्राई करके रखा था वो प्याज भी हम इसे डाल देंगे और अच्छे से उलट पलट के चलाएंगे। फिर हमने जो घोल बना के रखा था मसालों का, अब उसे भी डाल देंगे और चलाते हुए अच्छे से दो मिनट तक इसे पकाएंगे ताकि जो अरारोट है उसका कच्चापन निकल जाए। और इसे चलाते हुए रहना है ताकि अरारोट कढ़ाई में पकड़े नहीं, नहीं तो बहुत जल्दी अरारोट पकड़ लेता है नीचे, तो सब्जी जलनी नहीं चाहिए।
अब मैं इसमें आवश्यकता अनुसार पानी डालूँगी। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक लाइक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। पानी डालने के बाद मैं कटा हुआ पनीर डालूँगी और इसे चलाते हुए पकाना है ताकि पनीर अच्छे से मसालों में कोट हो जाए और जो सारा फ्लेवर है पनीर में भी चला जाए और पनीर अच्छे से पक जाए। इसे हमें अच्छे से पकाना है। दो से तीन मिनट ज़्यादा नहीं, अगर आप ज़्यादा पकाएंगे तो पनीर हार्ड हो जाएगा क्योंकि पनीर सॉफ्ट ही अच्छी लगती है। तो हमें, मैंने गैस का फ्लेम हाई ही रखा है, लो एक बार भी नहीं किया है। तैयार है मेरा पनीर चिली। अब आप लोग बताइएगा कमेंट में कैसा लगा। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।